गुरु प्यारी साथ संगत जीयो आज कुछ बेंतियां आपां सांजियां करनेयां ने जिते तक जड़ी ज़रूरत है ओचीज उते तक रवे ते सही हुंदी है जे वादो जेवना फेर शायद ओचीज दा रूप को जो और बन जाता है आज गलां बता जो पिछे चालरीयां सी और सही सी पर आज जो हुन हुरीयां ने शायद ओदे वेच किते ना किते लोका नो दुबदा जरूर है की सरवत खालसा बलाण दी जरूरत है पहली ते अखीरली वार कदों क्यों बुलाया गया सी सरवत खालसा इसनों समझ लेना बहुत जादा जरूरी है तो प्यारे ओश वेच बेंदियां पासाजियां करने ने सारे जाने फते बलाओ पहला आखो जी वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फते गुरू प्यारे ओ वारस पंजाव दे मुखी अमरित पाल सिंग ताजा वीडियो दुरान ओ वार वार जथेदार जी नू अकाल तक हर साहिब क्यानी हर प्री सिंग नू सरवत खालसा बलाओ दी मांग कर रहे ने तुसी सुने यह जो वीडियो दे वेचे आ कि इस दी जरूरत है हुन सवाल है जी सबतों बड़ी । गदू सरवत खालसा बलाओ दा फैंसला लेसा गदे ने ए वी बहुत बड़ी स्वाल है क्योंकि सोशल मिडिया थे बहुत सारी यां बचारा है हरीं चली जाने सरवात खाल सा बलाउन दा मतलव की है हुन तक किन्नी वार कदों उते किड़े किड़े हलातां दे वेच सरवत खालसा सद्ध्ध़र गया है इस वरे तो आनो मैं जरूर सिल्सले वार दसना चावाँगा बहुत जरूरी है जी सरवत खालसे दा मतलब की हनदा है यह भी जरूर समझोड लेना सरवत खालसे दा मतलब है सारियां जठे बंदियां वल्लों आपसी बिवाद बुला के पांथ दे समने दर पेश चनवती नो सिर जोड के एक सोरवे चोस्दा हाल कड़न अते पांथ दे लेई एक दिशा ते करन एक मार्ग ते करन भी किड़े मार्ग ते तुरने जिड़े नहीं जान दे उननों दस्या जावे वेदर जाने हुण एक बंद है अन जाने उननों दस्या जावे पाई आ रा आ रा बर्नाले नू जान दे आ पटे आले नू जान दे तुर केड़े मार्ग तोरने तेरी पलाई केड़े चै ते जिड़ी मंजल ते पहुंचने है ओ बरनाले वेच दी निकल के पहला आओगी जा शौड कट लेके पटे आले वनीनू उन्हों समझाओना उन्हों गाइड करना ए हुंदी है असल दिशा नर्देशी पाव की उन्हों समझा आदेना सरवत खालसा कठा होना दा मतलब एए है कि जड़े लोकानू पता नहीं है जो दुबदा दे विच पैगे वी इदर तुरिये जा इदर तुरिये उन्हों दसना के पाई आ रा सही है जदो पांथ दे आगू नमाइंदे कठे हो के दसन गे वी पाई जिकारा लाके इदर जाना ते पूरा पंथ पूरी कौम दर दुरू की सब तो पहला सरवत खालसा सतारां सो बाई इस्वी नू सान सतारां सो बाई नू अमरे सारदे वेच पाई मनी सिंग ने जो कीता सी सो गुर्मक प्यारे ओ फिर उदे वेच एक चीज सी माता साहिव को और ते माता सुंद्री जी ते केंड ते सद्या गया सी दरसल सोडां सो नडिन्मे वेच खालसा पंथ दी स्थाफना हो इसी स्तारां सो नौ वेच शिरी गुरू गोबन सिंग जी जोती जोद समागे सान जिस्तो बाद बाबा बंदा सिंग बहादर नो सिख कौम दा जथेदार बनाया गया उन्हाने स्तारां सो दास वेच राज सिख राज काइम कीता ते स्तारां सो सोडां दे वेच बाबा बंदा सिंग बहादर शिहीदी पा जान देने इस तो बाद बंदी खालसा अते तात खालसा दो गोट बनगे जो सिख बंदा सिंग बहादर दी फौज बे सान ओ अपने आपनो बंदी खालसा कहीं दे सान तेड़े दूजे सी ओ अपने आपनो तात खालसा कहीं दे सी दोवा दे मात पेर दूर करन दे लई माता सुंदरी जी अते माता साइव कौर जी ने पाई मनी सिंग जी नो किया कि इना दोमा नो अमरिर सर बलाउन अते विवाद सलजाउन फिर सरवत खाल से दे रूप विच दोमा नो सद्द्या गया सी ते विवाद नो हल कीता गया सी देखो सरवत खालसा क्योंकि जो मसले उन्दे न उलजे हुई उननो सलजाउन दे लई सरवत खालसा सदिया जानदा है शिरी गुरु गोबन सिंग जी तो बाद बाबा बंदा सिंग बहादर फिर दरवारा सिंग अते फिर सरदार कपूर सिंग नो सिख कौम दे जरनैल दी जुम्मेवारी सोंपी गई उस बिले नादर शा ने बहुत लोट मचाई उसने खजाना ता लोटे आई नालती या पेंडानो भी नाल लेके जान लग प्यासी उस बिले सरदार कपूर सिंग होराने सारे सिखाने सारे शेक्षना नो इकठा कीता सरवत खाल सा सद्दे आ गया किमे नादर शादा समान दे ती या पेंडानो पंजाब तो लजा सकता है फैंसला होया नादर शादा डाट के मुकावला कीता फिर उसनों खाली हाथ मोड़या ते प्यारे ओ लहौर पंचन तो बाद नादर शादा ने किया के एक किमेरी कौम है असी इसनों मारे या फिर उठके साड़े ते हमला कीता स्तारा सो अड़ ताली दे वेच जदो अवदाली ने नादर शाद जान तो बाद हमला कीता ना तांक नवाब कपूर सिंग ने जसा सिंगालू वालिया नों ट्रेन करन दे लई एक ट्रेंड कीता एक एकाठ बुलाया दस्या के किमे सिखानों एक जो ट्राके लीड करनाया इसनों सरबत खाल सादा ना नहीं दिता गया उस बड़े सिखांदे दो बाल सी एक तरणा दल तेक बड़ा दल जड़े 40-50 तो वद सी औव बड़ा दल दे मेंबर सी जड़े चाली कोट सी औव तरणा दल दे मेंबर सी फिर प्रश्राशनिक काम वेखन दे लई ए पांच दलाँ दे विच वंडे गए एक दाल विच सो सेख जदो जसा सेंगालू वालिया ने एमद शानुहर आया तां हौली हौली ए बारा मिसलां बनगी यां जिना ने पंजाब नू आपस दे विच वंड लिया 1799 दे वेच महाराजा रनजीर सेंग दा आगमन दे तां मुगलां दे खिलाफ ओ सारिया मैसलानों कठा कर देने पर उस विले सर्वत खालसा वरगी कोई गल सामने नी नी ओंदी फिर स्रोमनी कमेटी बनन विले सर्वत खालसा मुड़तो चर्चा दे विचा जान दे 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 मुड़तो चर्चा दे जान फिर जान कारा दे मतावग 1995 जदो शिरोमनी कमेटी हुँद विच आऊँदी है ता सिख रहत मर्यादा बनाऊन दे लए सरवत खालसा सद्धया जान दे है कई साल चरचा तो बाद सिख रहत मर्यादा तियार हो दे है पेयरेो इस तो बाद दावा कीता जान दे है 1986 दे विच सर वाले दे पती जे जसवीर सिंग रोडे नू जथेदार था प्या जानदाई पर इसनू लेके दोर आई सी कुछ विदवना दा कहना है कि 1986 वेच सरवत खालसा वेच एक ही गुरुप नू बुलाया गया दूजे नू नही एसले इसनू सरवत खालसा नहीं किया जा सगदा अखीर ली वार सरवत खालसा अमरीका दे सिख विदवान जोगी हरपजन सिंग दी मंगते 1996 वेच शिरियकाल तक साहिब दे जथेदार साहब ने साथ देता सी उस विदे इसनू वर्ल्ड सिख काउंसल दा ना देता गया सी इस विदे सेख पांथ दे समने दरपेश चनवतियां दे विचार कीता गया सी उस तो बाद 2015 दे विच बेदवी तो बाद कोज सिख जथे बंदियां ने मिलके सरवत खालसा बलाउन दा फैंसला लिया सी इस विच मुतवाजी जथेदारां दी नियुक्ती होई कोजी ही सालाँ विच सारे मुतवाजी जथेदारां दे विचारे मत पेड़ी होगे सी उस तो अनुसारी पताया अस्तीफा दे दिता गया वारस पंजाव दे मुखी होन अमरित पाल सिंग वलों सरवत खालसा सद्ण दी मांगो रही है शिरी अकाल तक हसाहव दे विए फैंसला लेना है कि वो सरवत खालसा सद्ण गे जाना है सरवत खालसा बलाूं लेज अजियहाँ कोई नियम नहीं है कि चार जाइफिर पांच जत्थे बंदिया मिलके कैन गी सर्वात खाल सा बुलाया जा सकतें ए फैंसला शुरी अकाल तक उत्छे पांज सिंघ सहभाना नाल मिलके करना होगी जो पनजाब सा बनाया जाई प्यारे ओ, सर्वात खाल सा बुलाया जाना चाईद है जो नौजवानी जो देशा पेश साड़ी पढ़ चुकी है उन्हों सही रास्ते ते पौन ली सरवत खाल सा सदना चाहीद है तो प्यारे हो अपन जरूर सरवत खाल से दे विच जाके हाजरियां लवाई हो सोई न्हीं आप इन्हें में तां कीती है ने सरवत खाल सा कदो कदो बलाया गया च thigh कुदा पाव की ए कदों बुलाया जाना चाहिए नहीं इना बेंतियां देविच मैं तो अडिनार जो विशे संज कीते ने तुसी आप हिसाव ला लेओ कि अज़ दे समय देविच सरवत खाल से दी बलाउन दी किन्नी को मंग जाए जाए मंग जाए जाए ते होना चाहिए ते अपा सारे मिलके उस देविच वद चड़ के साथ लेए वाहिगरू जी का खाल सा वाहिगरू जी की फते